दोस्तों एक बड़ी खबर दोस्तों एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि भारत के अंदर में भारत के जो सांसद है, इस देश के सांसद है, वो कश्मीर नहीं जा सकते। आपको याद होगा कि कांग्रेस के नेता राहुल गांधी जब कश्मीर दौरे पे गए तो उन्हें एयरपोर्ट से ही वापस कर लिया गया। गुलाम नबी आज़ाद अपने घर, उनका घर कश्मीर में है, वो कश्मीर नहीं जा पाए, उन्हें वापस बुला लिया गया। पक्ष के कई नेता कश्मीर जाना चाहते थे, कश्मीर के हालात देखना चाहते थे, लेकिन सरकार को लगा कि इनके कारण वहाँ की सुरक्षा व्यवस्था या वहाँ अशांति हो जाएगी, शांति भंग हो जाएगी, इसलिए सरकार ने उन्हें अनुमति नहीं दी। लेकिन आप जानकर हैरान रह जाएंगे, विदेश से कोई सांसद आता है तो वो जा सकता है कश्मीर। मैं बात कर रहा हूँ यूरोप से कुछ सांसदों का डेलीगेट आया, जो कोई राजनीतिक कार्य से नहीं आया। ब्रोकर के एक कार्यक्रम में वो लोग वहाँ शरीक हुए, वहाँ गए और बाकायदा उनके स्वागत में कहा जाता है कि लाल कालीन बिछाई गई। इस गंभीर मुद्दे पर कांग्रेस के प्रवक्ता Randeep Singh Surjewala ने क्या कुछ कहा, आइए हम देखते हैं।
पिछले तीन दिनों में एक इंटरनेशनल बिजनेस ब्रोकर द्वारा प्रायोजित मोदी सरकार का अपरिपक्व, विवेकहीन व मूर्खतापूर्ण पीआर स्टंट देश ने देखा। एक पूर्णतया अनजान थिंक टैंक के द्वारा प्रायोजित यूरोपियन संसद के 27 सदस्यों को भारत लाया गया तथा उनकी मुलाकात प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से करवाई गई। उन्हें कश्मीर के जमीनी हालात का जायजा लेने के लिए सरकार द्वारा कश्मीर भेजा गया और उनकी पत्रकार वार्ता आज दिल्ली में आयोजित की गई। आखिर में इस डेलीगेशन के 23 ही सदस्य कश्मीर गए और चार लौट गए। पिछले बहत्तर साल से भारत की जांची और परखी नीति है कि कश्मीर हमारा आंतरिक मामला है तथा हम इस बारे किसी तीसरे पक्ष, समूह, संस्था या व्यक्ति की दखल अंदाजी कभी स्वीकार नहीं करेंगे। पिछले तीन दिनों में इस नीति को पलटकर मोदी सरकार ने एक अक्षम्य अपराध किया है। बीजेपी सरकार ने देश की संसद और प्रजातंत्र का भी घोर अपमान किया है। जब हमारे अपने सांसद और देश के विपक्ष के नेता कश्मीर जाते हैं तो भाजपा सरकार उन्हें एयरपोर्ट पर गिरफ्तार कर वापस भेज देती है। इसके विपरीत भारतीय जनता पार्टी की सरकार यूरोपियन सांसदों जो एक व्यक्तिगत यात्रा पर हैं, उनके लिए लाल कालीन बिछाकर कश्मीर में उनका स्वागत कर रही है, और वह भी तब जब उन्हें उनके देशों के द्वारा औपचारिक यात्रा पर नहीं भेजा गया, बल्कि उन्हें एक अनौपचारिक यात्रा पर एक अंतर्राष्ट्रीय बिजनेस ब्रोकर के द्वारा लाया गया है। यानी देश के सांसदों से शांति का खतरा है और विदेशी सांसदों का कश्मीर में स्वागत है। ये अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार की नीति है। भाजपा सरकार के इस अपरिपक्व, विवेकहीन और मूर्खतापूर्ण निर्णय से स्पष्ट है कि पहला, मोदी सरकार ने भारत की कूटनीति को एक अंतर्राष्ट्रीय बिजनेस ब्रोकर के हाथ गिरवी रख दिया है। क्या प्रधानमंत्री बताएंगे कि मैडी शर्मा कौन है? भाजपा का इस महिला आर्थिक व सामाजिक थिंक टैंक व inter international institute of non aligned studies से क्या जुड़ाव है? मैडी शर्मा क्यों व किस हैसियत में प्रधानमंत्री की अपॉइंटमेंट्स फिक्स कर रही है, और वो भी तब जब यूरोपियन यूनियन के सांसद मैडी शर्मा की संस्था द्वारा प्रायोजित एक व्यक्तिगत यात्रा पर देश में आए हैं। तो भारत सरकार इनका स्पॉन्सर क्यों बनी है? एक बिजनेस ब्रोकर द्वारा प्रायोजित कश्मीर की इस यात्रा का पैसा कहां से आ रहा है? इस पूरे मामले में देश के विदेश मंत्रालय को क्यों दरकिनार कर दिया गया? सच्चाई यह है कि पिछले बहत्तर साल में देश की यह सबसे बड़ी राजनीतिक चूक है। दूसरा, मोदी सरकार ने जानबूझकर कश्मीर मुद्दे का अंतर्राष्ट्रीयकरण कर दिया है, जो हमारी जांची और परखी नीति की घोर उल्लंघना है कि कश्मीर भारत का आंतरिक मामला है। तीसरा, मोदी सरकार ने एक तीसरे पक्ष को कश्मीर बुलाकर जमीनी हालात का जायजा लेने की इजाजत देकर देश की घोषित नीति का उल्लंघन कर घोर पाप किया है। ऐसा कर सरकार ने जम्मू कश्मीर पर हमारी संप्रभुता की को भी चुनौती दे डाली है। हम मांग करते हैं कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी देश की संप्रभुता को चुनौती देने, राष्ट्रीय सुरक्षा पर प्रहार करने व देश की संसद का अपमान करने वाले इन निर्णयों के बारे आगे बढ़ देश को स्पष्टीकरण दें।
आप देख रहे हैं WE Love BABA SAHEB channel को सब्सक्राइब करना और घंटी बजाना ना भूलिए।